दोस्तों, Experiential Marketing एक प्रोडक्ट को मार्केट करने का और नए कस्टमर्स को एक्वायर करने का एक बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव तरीका है। और इस video में हम जानने वाले हैं कि आप कैसे freemium model और सैम्पलिंग का इस्तेमाल करके अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हो। हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रीतम और आप देख रहे हैं upcoming entrepreneur. So without any further ado let's get into the video. दोस्तों, Experiential Marketing का बेसिकली यही गोल है कि आपके कस्टमर्स आपके प्रोडक्ट को खरीदने से पहले आपके प्रोडक्ट को एक्सपीरियंस कर ले, ताकि ज़्यादा चांसेस हो ताकि वो आपके प्रोडक्ट को खरीद ले। और इसके कई सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि ये आपकी कस्टमर लॉयलिटी को बढ़ाता है। कस्टमर आपके ब्रांड की तरफ, आपके प्रोडक्ट की तरफ और भी ज़्यादा लॉयल होता है और ये आपकी कस्टमर्स और आपके ब्रांड के बीच कनेक्शन को और भी ज़्यादा मजबूत करता है। ये आपको आपकी ब्रांड अवेयरनेस को इंक्रीज करने के लिए भी बहुत ज़्यादा मदद करता है। आप कस्टमर्स के माइंड में एक पॉजिटिव ब्रांड इमेज भी बना सकते हो। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट, आप अपने प्रोडक्ट को डायरेक्टली कस्टमर्स के हाथ में दे सकते हो, जिससे कि उनके माइंड में जो भी रेजिस्टेंस होता है वो ख़त्म हो जाता है और वो आसानी से आपके कस्टमर्स में कन्वर्ट हो जाता है। दोस्तों, आपको एक सीक्रेट बताऊं, Experiential Marketing आपकी कस्टमर्स की साइकोलॉजी को इन्फ्लुएंस करता है। ये आपके कस्टमर्स को आपके प्रोडक्ट की तरफ अट्रैक्ट करता है और कस्टमर सबकॉन्शियसली आपके प्रोडक्ट को खरीदने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन आपका प्रोडक्ट अच्छा होना चाहिए। दोस्तों, अब जानते हैं कि फ्रीमियम और सैम्पलिंग का मतलब क्या है। दोस्तों, अगर आपको इस video से अब तक वैल्यू मिली तो यूट्यूब एल्गोरिदम को ये बात बताने के लिए इस video को जरूर लाइक कीजिए और अगर आपको बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप में इंटरेस्ट है तो इस चैनल को जरूर subscribe कीजिए। फ्रीमियम दो शब्दों का मिक्सचर है, फ्री और प्रीमियम मिलके फ्रीमियम। तो इसमें आप कस्टमर्स को अपने प्रोडक्ट का कुछ पोर्शन फ्री में एक्सपीरियंस करने के लिए देते हो, ताकि कस्टमर्स आपके प्रोडक्ट को एक्सपीरियंस कर सके, आप उनको इन्फ्लुएंस कर पाए, वो आपके प्रोडक्ट को इतना हैबिचुअली इस्तेमाल करे कि वो सबकॉन्शियसली आपके प्रोडक्ट से जुड़ जाए और तब आप उस कस्टमर को अपना प्रीमियम प्रोडक्ट बेचते हो। दोस्तों, इसका अगर मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स दूँ, जैसे कि स्पॉटिफाई, पहले वो आपको कुछ एड्स के साथ फ्री में म्यूजिक एंजॉय करने देता है, लेकिन बाद में वो आपको बहुत ज़्यादा एड्स देता है, जिसकी वजह से आप स्पॉटिफाई प्रीमियम लेने के लिए मजबूर हो जाते हो। वैसा ही लिंक्डइन भी करता है और सेम अब यूट्यूब भी कर रहा है। तो अगर आप देखें आपके चारों तरफ ऐसे बिजनेसेस के बहुत सारे एग्जाम्पल है, तो अगर हो सके आप भी इसको अपने बिजनेस में ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। लेकिन इसमें आपको एक चीज़ की ध्यान रखने की जरूरत है कि आप अपने कॉस्ट को मैनेज कर सके। दोस्तों, अब अगली मॉडल है सैम्पलिंग। अगर आप अपने प्रोडक्ट को फ्री में नहीं देना चाहते तो आप अपने प्रोडक्ट का बहुत ही छोटा हिस्सा बहुत ही मिनिमम चार्ज में ऑफर कर सकते हो, ताकि कस्टमर्स आपके प्रोडक्ट को बहुत ही मिनिमम प्राइस पे ले सके और उसे एक्सपीरियंस कर सके।
अगर मैं इसका एक एग्जांपल दूँ तो जैसे कि आप किसी भी शैम्पू के ब्रांड को देखें, वो एक रुपए के शैशे इसलिए ही बनाता है ताकि कस्टमर्स उसे खरीदे, उसे एक्सपीरियंस करे और वो कस्टमर्स के साइकोलॉजी को इन्फ्लुएंस करता है, जिसकी वजह से कि कस्टमर्स उनके बड़े प्रोडक्ट को बाय कर लेते हैं। तो इसी तरह आप भी अपने बिजनेस को इंक्रीज करने के लिए सैम्पलिंग का इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों, लेकिन एक बहुत ही ज़रूरी पॉइंट कि आप जब भी इस मॉडल का इस्तेमाल करोगे आपको सही कस्टमर्स को टारगेट करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर मैं इसका आपको एक एग्जांपल दूं तो सोचिए कि आपने अपने कुछ फ्री सैंपल्स किसी विंडो शॉपर को दे दिए हैं, तो चांसेस बहुत ही कम है कि वो आपके प्रोडक्ट को खरीदेगा और आपके सैंपल्स वेस्ट हो जाएंगे, जिसकी वजह से आपको लॉस भी हो सकता है। तो इस वजह से आपको अपने पोटेंशियल कस्टमर्स को टारगेट करना और उनको सिलेक्ट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप सही कस्टमर्स को टारगेट नहीं करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा लॉस भी हो सकता है। दोस्तों, इसका एक और बेनिफिट है, आप इसका इस्तेमाल अपने प्रोडक्ट को टेस्ट करने के लिए कर सकते हो। सोचिए कि आप कोई नया प्रोडक्ट बना रहे हो तो उस प्रोडक्ट को मार्केट में फाइनली लॉन्च करने से पहले आप कुछ सैंपल्स कस्टमर्स को दे सकते हो, जिसकी वजह से आपको कस्टमर्स के रिएक्शन, उनकी फीडबैक ले सकते हो और जिसकी मदद से आप अपने प्रोडक्ट को एक परफेक्ट मार्केट फिट बना सकते हो। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब टू my channel. इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक कुछ नया सीखते रहे और आगे बढ़ते रहे।